अगर आप जानना चाहते हैं कि मार्च मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज़ होंगी, क्या आपकी एनर्जीज़ होंगी, कैसे छोटी छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप मार्च मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। तो चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि मार्च 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे, थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Capricorns, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फॉरगिवनेस। और फॉरगिवनेस को हम लिटरल भाषा में देखें तो माफ़ी मांगने की या फिर माफ़ी देने की बात करता है। और देखिए इसके लिए कोई ना कोई गलती पीछे होना भी बहुत ज़रूरी है। तो हो सकता है कि आपसे कोई गलती हुई या फिर आपके Partner से कोई गलती हुई और उसी से रिलेटेड एक फॉरगिवनेस या तो आप अपने Partner को दे रहे हैं या फिर अपने Partner से एक फॉरगिवनेस या माफ़ी आप मांग रहे हैं। और देखिए जो भी हो डीपर लेवल के लिए, कहीं सरफेस लेवल के लिए एम्परर का कार्ड कहता है कि आप अपनी अथॉरिटी मेंटेन कर रहे हैं, आप अपनी अथॉरिटी, सेल्फ रिस्पेक्ट या कुछ के लिए लिटरली यू नो ईगो भी रह सकती है, उसमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे हैं। अगेन देखिए इन दोनों कार्ड्स को हम कंबाइन करें, अगर आपसे कोई गलती हुई है, आप माफ़ी मांग रहे हैं, लेकिन यू नो बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत असर्टिवली, बहुत मैच्योरिटी एंड बहुत ज़्यादा एक अथॉरिटी मेंटेन करते हुए मांग रहे हैं। और अगर आपके Partner से कोई गलती हुई तो उस सिनेरियो में भी आप इन्हीं एनर्जीज़ के साथ उनको माफ़ करते हुए दिख रहे हैं। बहुत यू नो अगेन कॉन्फिडेंटली चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आप एक्शन इनिशिएटिव्स भी मैच्योरिटी के साथ इस Relationship में लेते हुए दिख रहे हैं। जो भी पुरानी प्रॉब्लम्स रही हों, इश्यूज़ रहे हों, मसले रहे हों, जैसे कि अभी हमने देखा कि कोई गलती रही हो, उस सब को एंड करके एक नई बिगनिंग, एक फ्रेश स्टार्ट अपने Partner के साथ आप शुरू करना चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए सेक्सुअलिटी का कार्ड कहीं सिर्फ फिजिकल इंटीमेसी की बात नहीं करता है, ये कहीं ओवरऑल एक क्लोजनेस, ओवरऑल एक इंटीमेसी चाहने की बात करता है। यानी कि फिजिकल, मेंटल, इमोशनल तीनों ही लेवल्स पे आप अपने Partner के साथ एक क्लोजनेस चाह रहे हैं, एक यू नो इंटीमेसी चाह रहे हैं।
और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी अगेन मैं कहूँगी आप पुरानी चीज़ों को एंड करके एक फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है तो वो भी आप लेते हुए दिख रहे हैं। लेकिन कहीं देखिए एंड मार्च के लिए the distorted feminine and six of cups reverse के कार्ड्स कहते हैं कि आप बहुत ग्रेट नहीं महसूस कर रहे हैं। डिस्टॉर्टेड फेमिनिन का कार्ड कहीं डीपर लेवल के लिए टूटा हुआ, बिखरा हुआ महसूस करने की बात करता है और कुछ ऐसा ही अगेन आपके लिए रहता हुआ दिख रहा है। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी पुरानी चीज़ों के बारे में आप ज़्यादा सोच रहे हैं, पुराने जो भी अच्छी मेमोरीज़ या फिर बुरी मेमोरीज़ आपकी आपके Partner के साथ रहीं उन पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और कहीं देखिए कुछ के लिए यहाँ पर ये भी हो सकता है कि जो भी इश्यूज़ मसले रहे वो आपको ज़्यादा याद आ रहे हैं। तो ओवरऑल के लिए देखिए पास्ट पे आप फोकस कर रहे हैं, कुछ के लिए अच्छी मेमोरीज़, अच्छी चीज़ें हो सकती हैं पास्ट में जिनको आप याद कर रहे हैं, कुछ के लिए बुरी चीज़ें हो सकती हैं आपकी तरफ से हुई या फिर आपके Partner की तरफ से हुई, उन पे फोकस कर रहे हैं। और देखिए इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी आप थोड़ा सा टूटा हुआ, थोड़ा सा बिखरा हुआ डीपर लेवल के लिए महसूस कर रहे हैं। एंड अब देखते हैं Capricorns के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए मिड मार्च तक यहाँ पर डीपर लेवल के लिए कनेक्शन एंड मैनिफेस्टेशन के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन बहुत एक डीप कनेक्ट वो आपके साथ महसूस कर रहे हैं और अपनी सारी बातें, अपनी सारी फीलिंग्स, अपनी सारी इमोशंस आपसे शेयर करना चाह रहे हैं, आपसे ज़्यादा इंटरैक्ट करना चाह रहे हैं, बातचीत करना चाह रहे हैं, डेट पे जाना चाह रहे हैं, मिलना चाह रहे हैं और कहीं इसी चीज़ को या फिर इस Relationship को या आपको मैनिफेस्ट भी करना चाह रहे हैं। जो भी मैनिफेस्टेशन की टेक्निक्स हैं या लॉ ऑफ अट्रैक्शन की टेक्निक्स हैं, कुछ Capricorn के Partner के लिए हो सकता है कि लिटरली उसको अप्लाई कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि अननोइंगली, अनकॉन्शियसली इन्हीं चीज़ों को अप्लाई कर रहे हैं और आपको you know अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए queen of swords and page of cups reverse के कार्ड्स कहते हैं कि स्टार्टिंग मार्च में तो बहुत उनकी एक ब्लंट कम्युनिकेशन रह सकती है, बहुत लॉजिकली आपको ऐसा लग सकता है कि चीज़ों को डील कर रहे हैं, जहाँ पे कुछ Capricorns को ऐसा भी लग सकता है कि इनके मन में तो आपके लिए कोई फीलिंग ही नहीं है, कोई इमोशन ही नहीं है, कोई सेंटिमेंट ही नहीं है। लेकिन ये ट्रू नहीं है, ये सिर्फ सरफेस लेवल के लिए उनका एक एटीट्यूड रह सकता है जो कि अगेन मैं कहूँगी अप फ्रंट है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ब्लंट है और कहीं एक डिटैचमेंट वाला भी एक एटीट्यूड रह रहा है। लेकिन डीपर लेवल के लिए देखिए यहाँ पे कनेक्शन एंड मैनिफेस्टेशन के कार्ड कहीं बहुत एक डीप कनेक्ट आपसे महसूस करने की या फिर डीपली आपसे कनेक्ट करने की एक चाह रखने की बात करते हैं।
और कहीं देखिए मिड मार्च के लिए पेज ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक इमेच्योर एनर्जीज उनकी रह सकती हैं, जहाँ पे वो बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, बहुत एक बचकानी सी एक you know उनकी हरकतें या बिहेवियर रहता हुआ दिख रहा है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं, आपको मैसेज करना चाह रहे हैं, फ़ोन करना चाह रहे हैं, ईमेल करना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं नहीं कर रहे हैं, अपने आप को किसी लेवल पे होल्ड बैक कर रहे हैं। यहाँ पर भी देखिए कनेक्शन का कार्ड है, तो कहीं देखिए आपको मैसेज, फ़ोन कॉल, ईमेल करना चाह रहे हैं या किसी भी लेवल पे आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं, लेकिन मिड मार्च तक के लिए मुझे नहीं दिख रहा है कि उनकी तरफ से कोई एक्शन इस डायरेक्शन में होगा या फिर कोई इनिशिएटिव इस डायरेक्शन में होगा। और कहीं देखिए एंड मार्च के लिए नाइन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि बहुत एक लव, बहुत एक प्यार, बहुत एक मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं। लिटरली उनको ऐसा लग सकता है कि आप उनके लिए वो विश हैं, वो डिज़ायर हैं जिनको वो रियल लाइफ में मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। लेकिन डीपर लेवल के लिए देखिए द डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन का कार्ड कहता है सर्कमस्टांसेस हैं, सिचुएशंस हैं, या फिर आपकी कोई बात है, आपका कोई एक्शन, आपका कोई एटीट्यूड या कोई भी रीज़न हो सकता है, वो भी एंड मार्च में कहीं टूटा हुआ बिखरा हुआ महसूस कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए एंड मार्च के लिए कैप्रिकॉन्स आपके लिए डिस्टॉर्टेड फेमिनिन और आपके Partner के लिए डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन के कार्ड्स हैं। तो देखिए जनरल रीडिंग है, आप दोनों में से दोनों की ही एनर्जीज किसी न किसी लेवल पे टूटी हुई बिखरी हुई लग रही हैं और ये मंथली रीडिंग है तो बहुत बड़ा कोई मसला या बहुत बड़ी कोई चीज़ नहीं होगी। देखिए वैसे भी कभी-कभी हम बहुत ग्रेट नहीं फील करते हैं, बहुत ज़्यादा एक हाई एनर्जीज में नहीं होते हैं, तो कुछ के लिए सिंपली ये भी हो सकता है क्योंकि कैप्रिकॉन्स आपके लिए द डिस्टॉर्टेड फेमिनिन का कार्ड है, तो जो भी फीमेल कैप्रिकॉन्स हैं उनके लिए एक टूटा हुआ बिखरा हुआ वाली एनर्जीज हो सकती हैं, और जो भी कैप्रिकॉन्स मेल हैं इस Relationship में उनकी मार्च एंड तक टूटी हुई बिखरी हुई एनर्जीज रह सकती हैं। या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ Capricorn के Partner जो मेल हैं उनकी टूटी हुई बिखरी हुई एनर्जीज रह सकती हैं। और देखिए ये मैं बहुत स्पेसिफिकली बोल रही हूँ, अगेन जनरल रीडिंग होती है तो हम इतना स्पेसिफिक नहीं होते हैं, लेकिन ये भी कुछ कैप्रिकॉन्स के लिए रह सकता है। ओवरऑल के लिए देखिए आप दोनों ही थोड़ा सा मायूस, थोड़े से परेशान किसी चीज़ को लेकर मन ही मन एंड मार्च में रहते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कैप्रिकॉन्स की मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मार्च स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं एक बोर्डम है, मोनोटनस एनर्जीज हैं, थोड़ा सा इमोशनली आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक लो फील करते हुए दिख रहे हैं। अगेन देखिए आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन देखिए आपके Partner का एटीट्यूड थोड़ा सा Capricorn स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहा है, एक यू नो लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, तो उसकी वजह से भी ऐसी एनर्जीज रह सकती हैं, या फिर आप थोड़ा सा पावर पोजीशन, अथॉरिटी मेंटेन कर रहे हैं, उसकी वजह से भी रह सकती हैं। तो देखिए जो भी हो, कहीं मार्च स्टार्टिंग में एक बोर्डम, एक मोनोटनस एनर्जीज रह रही हैं, इमोशनली लो फील कर रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए द सेक्रेड वुमेन का कार्ड कहता है कि जो भी फीमेल हैं इस Relationship में, कहीं देखिए उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो रहा है सेल्फ पे फोकस करना, सेल्फ रिस्पेक्ट को इम्पोर्टेंस देना, और कहीं वो हेल्दी बाउंड्रीज क्रिएट कर रहे हैं, जिसकी वजह से भी थोड़ा सा एक बोर्डम, मोनोटनस एनर्जीज रह सकती हैं। और देखिए इसीलिए या फिर अदरवाइज ऑल्सो मिड मार्च के लिए यहाँ पर द चैरियट एंड शिवलरी के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली आप दोनों में से कोई एक एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर जो भी रिक्वायर्ड है उसको करते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों को बेटर करने के लिए। और देखिए कहीं मिड मार्च में आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक हो सकता है ट्रैवल कर रहे हों, लेकिन देखिए जो भी हो रहा है कहीं बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली चीज़ों को डील कर रहे हैं, किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं, किसी भी चीज़ से बियॉन्ड द पॉइंट परेशान नहीं हो रहे हैं। एंड अगेन देखिए किसी भी तरीके की मूवमेंट रहती हुई दिख रही है। यहाँ पे कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि जो भी इश्यूज थे, मसले थे, जो कि हमने फोर ऑफ कप्स रिवर्स के कार्ड में मार्च की स्टार्टिंग में देखा भी, उनको पीछे छोड़ के आगे बढ़ना चाह रहे हैं, यानी कि उनसे आगे बढ़ रहे हैं। कुछ के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया ट्रैवल आप दोनों एक साथ या फिर आप दोनों में से कोई एक करते हुए दिख रहे हैं। एंड इसी से ही रिलेटेड एक करेज आप लोग दिखा रहे हैं या फिर अदरवाइज भी एक बोल्ड एनर्जीज रह रही हैं। और देखिए एंड मार्च के लिए hermit reverse and inner peace के कार्ड्स कहते हैं कि एक अकेलापन या तो महसूस कर रहे हैं या फिर एक अकेलापन चाह रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए सिंपली ये भी हो सकता है Capricorns कि आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल कर रहे हैं और इसलिए देखिए जो भी दूसरा जन है या फिर आप दोनों ही अपने अपने लेवल पे एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं। या मंथली रीडिंग है तो इसमें बहुत ही छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं, कोई बड़ा यू नो प्रॉब्लम इशू नहीं रहता है। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक विड्रॉ कर रहे हैं, उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, कहीं इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज़ में रह रहे हैं। और देखिए जो भी हो कहीं एक मिसिंग सी फीलिंग तो रह सकती है, लेकिन डीपर लेवल के लिए इनर पीस का कार्ड कहता है कि कैसे एक पीस मेंटेन करें, कैसे खुद को बेटर फील कराएं, उस पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और देखिए ये भी हो सकता है Capricorns कि एक अकेलापन है, लेकिन एक अकेलेपन में उदासी नहीं है, एक सुकून है, एक तसल्ली है, एक पीस है। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी कि एंड मार्च में हो सकता है कि इतनी टुगेदरनेस ना हो, इतनी कंपेनियनशिप ना हो। सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए देखिए सर्कमस्टांसेस सिचुएशंस हो सकते हैं, कुछ के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल कर रहे हैं या फिर थोड़ा सा एक मूवमेंट रख रहे हैं, चीज़ों को छोड़ के आगे बढ़ रहे हैं। अगेन देखिए ये जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा कुछ भी रीज़न रह सकता है, लेकिन इस अकेलेपन में एक पीस है, एक सुकून है। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए मार्च 2023 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।